गति सौ सौ प्रति मिनट। Dictation शुरू होगा पाँच सेकेंड बाद। Ready, start. देश की सेना को जेंडर न्यूट्रल बनाने की दिशा में एक बड़ा कदम उठाने की तैयारी हो रही है। आर्मी ने कहा है कि वह जल्द ही अपने आर्टिलरी रेजिमेंट में महिला ऑफिसरों को कमीशन करने जा रही है। यह न केवल सेना के अंदर बराबरी का व्यवहार पाने के लिए संघर्ष कर रही महिला ऑफिसरों के लिए, बल्कि समाज में लैंगिक समानता सुनिश्चित करने की इच्छा रखने वाले तमाम लोगों के लिए अच्छी खबर है। ध्यान रहे, न सिर्फ अपने देश में बल्कि दुनिया भर में सेना को पारंपरिक तौर पर पुरुषों का क्षेत्र माना जाता रहा है। स्वाभाविक ही महिलाओं को इस क्षेत्र में प्रवेश पाने और आगे बढ़ने के लिए कदम कदम पर बाधाओं का सामना करना पड़ा है। एक बड़ा अवरोध सेना के अंदर की पारंपरिक पुरुषवादी सोच भी रही है। इन तमाम दृश्य और अदृश्य रुकावटों का ही परिणाम कहेंगे कि 1990 की शुरुआत में ही 14 लाख की संख्या वाले सशस्त्र बलों के में प्रवेश पा जाने के बावजूद अब तक महिला ऑफिसरों की संख्या 3900 से कुछ ही ऊपर जा सकी है। इनमें से 1710 महिला ऑफिसर सेना में, 1650 वायुसेना में और 600 नौसेना में हैं। इनसे अलग 1670 महिला डॉक्टर, 190 डेंटिस्ट और 4750 नर्सें ज़रूर मिलिट्री मेडिकल स्ट्रीम में हैं। लेकिन खास बात यह है कि सेना के अंदर महिलाओं को कठिन मानी जाने वाली ड्यूटी पर भेजने से बचने की प्रवृत्ति है, जिसे महिलाएं अपनी तरफ से लगातार चुनौती देती रही हैं। आज भी महिला ऑफिसरों को में या नौसेना की पनडुब्बियों में तैनाती नहीं मिल सकती। बहरहाल अपने जज्बे और कोर्ट के सहयोग से महिलाओं ने न केवल परमानेंट कमीशन हासिल कर लिया, बल्कि धीरे धीरे कठिन मोर्चों पर भी खुद को साबित करते हुए आगे बढ़ रही है।
सेना की ओर से घोषित ताज़ा कदम की अहमियत खास तौर पर दो वजहों से है। एक तो यह कि हालांकि आर्टिलरी को सेना का कॉम्बैट सपोर्ट आर्म कहा जाता है, लेकिन यह चीन और पाकिस्तान के विवादित और संवेदनशील सीमा क्षेत्रों पर तैनात यूनिटों के साथ फ्रंट लाइन पर मौजूद रहती है। दूसरी बात यह कि सेना का यह फैसला उसकी अपनी पहल पर आया है। इससे पहले महिलाओं के लिए अहम भूमिका सुनिश्चित करने से जुड़े ज़्यादातर बड़े फैसले कोर्ट के आदेश के दबाव में उठाए गए। यह इस बात का संकेत है कि हमारे सशस्त्र बलों में ऊपरी स्तर पर महिलाओं को उनमें निहित संभावनाओं को देखने का नज़रिया बदल रहा है। इससे यह उम्मीद बंधती है कि सशस्त्र बलों के अंदर महिला ऑफिसर किसी भी अन्य ऑफिसर की तरह जैसे जैसे खुद को साबित करेंगी, उनकी भूमिका अधिकाधिक प्रभावी होती जाएगी। अधिक न्यायपूर्ण और समतामूलक समाज बनने के लक्ष्य की ओर बढ़ते भारतीय समाज के लिए यह एक सुकून देने वाली बात है। क्या अमेरिका समर्थित तालिबान समझौता अफगानिस्तान पाकिस्तान में अपना रंग दिखाने लगा है? अभी यह सवाल उठाना शायद जल्दबाजी होगा, लेकिन सच यही है कि जिस पाकिस्तान को इस समझौते से सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने की उम्मीद थी, उसी के लिए मुश्किलें खड़ी होती दिख रही हैं। तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान टीटीपी को काबुल से मिल रहे समर्थन को लेकर वह तालिबानी शासन के खिलाफ रुख कड़ा करता जा रहा है। पाकिस्तानी सेना भारत के खिलाफ रणनीतिक मजबूती हासिल करने के लिहाज से काबुल के तालिबानी शासन को अपने लिए उपयोगी मानती रही है, मगर टीटीपी सचमुच इसके लिए बड़ा खतरा साबित हुआ है। पाकिस्तान को लगता था कि तालिबान के सत्ता में आने से उसे टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करने में आसानी होगी, लेकिन अब तक तालिबान ने टीटीपी के साथ शांति वार्ता ही शुरू की है, जिससे पाकिस्तान को खास फ़ायदा नहीं हुआ है।
Pak Institute for Peace Studies PIPS की ओर से दिए गए आंकड़ों के मुताबिक तालिबान के सत्ता में आने के बाद से यानी अगस्त 2021 से अगस्त 2022 के बीच पाकिस्तान में आतंकी हमलों की संख्या करीब दो गुना हो गई है। ज़्यादातर हमले खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में हुए हैं। पीआईपीएस के मुताबिक टीटीपी के हमलों में पिछले साल चौरासी फीसदी बढ़ोतरी हुई है। वैसे भी टीटीपी अफगानिस्तान के अमीर के प्रति निष्ठा रखता है। उधर पाकिस्तान दावा कर रहा है कि शांति वार्ता के दौरान काबुल ने कई महत्वपूर्ण टीटीपी कमांडर्स को हिरासत में से रिहा कर दिया। सच तो यह है कि पाकिस्तान के लिए पिछली अशरफ गनी सरकार ज़्यादा फायदेमंद साबित हुई थी, जिसने पाकिस्तान में अंदरूनी विरोध के बावजूद डूरंड लाइन पर बाड़बंदी करवा दी थी। खुफिया रिपोर्टें बताती हैं कि यह बाड़ कई जगहों पर काफ़ी लंबी दूरियों तक तोड़ दी गई है। इस बीच पाकिस्तान में सुरक्षा के हालात इतनी तेज़ी से बिगड़े हैं कि अमेरिका के साथ ही कई अन्य देश अपने नागरिकों से वहां जाने की योजनाओं पर पुनर्विचार करने को कह रहे हैं। इसी संदर्भ में पाकिस्तान के आंतरिक मामलों के मंत्री राना सनाउल्लाह ने हाल ही में बयान दिया कि इस्लामाबाद अफगानिस्तान स्थित टीटीपी के कैंपों पर हमले कर सकता है। जवाब में कतर से एक तालिबान लीडर ने सोशल मीडिया पर उन्नीस सौ इकहत्तर में भारतीय फौज के सामने समर्पण करती पाकिस्तानी सेना की तस्वीर पोस्ट की। यह सांकेतिक चेतावनी थी कि अगर पाकिस्तान ने हमला किया तो उसकी क्या स्थिति होगी। इससे एक अलग ही बहस शुरू हो गई। लेकिन जो आरोप पाकिस्तान लगा रहा है, वह बिल्कुल वैसा ही है जैसा अशरफ गनी और उनसे पहले हामिद करजई पाकिस्तान पर लगाते थे कि वह पाकिस्तान में आतंकी हमले करने वालों का अभयारण्य बना हुआ है। स्टॉप।